बुड मॉर्णिंग इस्टुडेंट्स बच्चों आज हम पार्ट है सरवनाम प्रयो उत्तम पुरुष लटलकार्वी करने सीखना जा रही है तो सब्सक्र पहले बच्चों आपको पता होना चाहिए कि सरवनाम क्या होते हैं आपको पता ही होगा कि जो शब्द संग्या के इस इस संपित में ऐहम आवाम वयम स्वम युवां युश्मान अस्माकम यह सथ हमारे सरवनाम शब्द है तो आज हम सरवनाम शब्दों का उत्तम पुरुष लटलकार में प्रयोग करना सीखने जा रही हैं लटलकार का मतलब होता है वर्तमानकार जो हमारा अभी समय चल रहा ह उसे हम वर्थमान काल कहते हैं तो हम वर्थमान काल में ही उत्तम पुरुष में सरनाम शब्दों का प्रयोग करना सीखने जा रहे हैं उत्तम पुरुष क्या होते हैं यह मैं आपको बताना चाहूंगी उत्तम पुरुष वहा होता है जो बात को कहता है जैसे कि अभी मैं आपके सामने, मैं आपसे पनी बात कह रहे हूं, तो इस समय उत्तम पुरुष कौन हुआ, मैं भी, तो उत्तम पुरुष के लिए जो सरवना प्रयोग के जाते हैं, वहाँ एहर, आवां, वयं होते हैं, इसके अलावा अन्नेधी सरवना होते हैं, चलिए हम इनी का प्रयोग करना सीथे हैं, एक वचन, एक व्यक्ति, वस्तु के लिए प्रयोग किया जाता है, दे वचन, दो व्यक्ति, वस्तु, और बहु वचन, दोसे, अज्यक्ति के लिए प्रयोग किये जाते हैं, तो हम उत्ताव पूरुष में सरवनामों का प्रयोग करना सीथ रहे हैं, आप आप देखिए, उत्ताव पूरुष में कॉंखन से सरवनाम प्रयोग किये जाते हैं, एक वचन वहता है, एहन, एहन का अर्फ होता है, मैं आवाम आवाम का मिस होता है हम दोरों वयाम वयाम का आखता है हम सब माम का आखता है मुझको आवाम हम दोरों आवाम का आवाम का आखता हम सब मेरा, आवयो, आवयो काखता है, हम दोनों का, आवयो, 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 आवयो तो बच्छों इस कता आपने ड्यागर पे देखें कि मैंने आप जो सरणाम लिखें हैं ये सरणाम उत्तब पूरुष में प्रयोग किये जाते हैं एहां आवां वायं मां आवां अस्मान मं आवयोग अस्माकम चलिए आद हम आगे पना शुरू करते हैं नीचे आपको कुछ क्रियाएं दी हैं तो इन क्रियाओं के अंदर करते हम लट्ठकार इंका प्रयोग करना सीथे हैं लट्ठकार की पहचान है चिन हैं आमी आवह आम अगर आपको इन चिन लियाद हैं तो आप इनको किसी दी धातु के साथ लिखकर अब सर्वाम सब्दों को किसी दी धातु के साथ लिखकर आपक्रिया पूर्ण कर सकते हैं जैसे पठ हैं पठ में हमने आमी लगा दिया तो पठामी पठाव पठाव गच्छ में हमने आमी लगाया तो गच्छामी आव लगाया तो गच्छामी धाव में लगाया तो धावामी आव लगाया तो धावाम्ह और आम्ह लगाया तो धावाम्ह इस प्रकार हम इन चिनों क नहीं साहिता से इन्हें धातुयों में लगा कर क्रियाखूं करते हैं जिसे घ्र में लगाया क्रिडामी क्रिडामा भूं ये तो भवामी बहलाव भवाम है रक्ष में लगाया रक्षमी रक्षावं रक्ष्uciones nisam क्रिशाव क्रिशाम नम में लगाया नमामी नवाव नमाम यह गया में लगाया तो गायामी गायाव गायाम क्री में लगाया तो करुमी कुर्व कुर्म द्रिश में लगाया यह पश्य में लगाया तो पश्यामी पश्याव पश्याम नृत्प में लगाया नमस्म लगा या चिंत्यामी चिंत्यामः स्था चिलिए बचूब हम पेस नमबर 33 से रिदिक करना शुरू करते हैं यहां कुछ वाक्ये दे हुए हैं इन्हें हम पढ़ रहे हैं एहम चात्र अस्मी एहम का मतलता है मैं इन्हें आपको बताया था एहम का मतलता है मैं मैं चात्र हूं मम नाम दीपक हा अस्ती मेरा नाम दीपक है एशह मम विध्याले अस्ती यह मेरा विद्ध्याल्य है मम्मा विद्ध्याल्य अने कहा छात्रहा पठनती मेरी विद्ध्याल्य मेरी अने छात्र पढ़ते हैं मम्मा भगीनी भगीनी का मतलता है बहन मम्मा भगीनी मेरी बहन शुभा अपी अत्रे एव पढ़ती अपी का मतलता है भी और अत्र मतलत यहां यहां यहीं मम भगीने शुभा अपी अत्रे एव पढ़ती मेरी बहन शुभा भी यहीं पढ़ती है आवां प्रती दिनम विध्यायं गच्छा है एक वचे के लिए आवां तुई वचे के लिए आवाम यानि हम दोनों, हम दोनों प्रतितिन विद्ध्याले जाते हैं एतत अस्माकम विद्ध्यालेस्टे प्रांगणम अस्ति यह हमारे, अस्माकम मतलब हमारा या हमारे यह हमारे विद्ध्याले पा प्रांगण हैं चात्रह प्रांगणे तिष्ठंती खेलंदी चाउर चात्रह प्रांगणे तिष्ठंती खेलंदी चाउर चात्रह प्रांगणे तिष्ठंती खेलंदी चाउर प्रांगणे तिष्ठंती खेलंदी चात्रह प्रांगणे तिष्ठंती खेलंदी चात्रह प्रांगणे तिष्ठं हम सब यहां खेलते हैं पढ़ते हैं और बैठते हैं मैं यहां व्यायम करता हूं अस्माकम विध्यारिय एकम उध्यानम अस्ति हमारे विध्यारिय एक बगीचा है उध्यानम यानि बगीचा उध्याने पुष्पाणी संति उध्यानम उध्यान में यानि बगीचे में पुष्प हैं मैं पुष्पाणी पश्यम हम सब पुष्पों को देखते हैं पुष्पाणी अस्मान प्रिय संती, फूल हमें प्रिय हैं पुष्पाणी मनोहराणी भवंती, पुष्पल मनोहर होते हैं एहन प्राते काले उध्याने भ्रम्मामी, भ्रम्मामी यानि घूमना मैं प्राते काल उध्यान में घूमता हूं आवाम चात्रो स्वव आवाम मतलब हम दोनों हम दोनों चात्र हैं आवाम सभागारं गच्छाव हम दोनों सभागार जाते हैं तत्रे आवाम गीतं गायाओ महां हम दोनों गीत गाते हैं अत्र मतलब यहां अत्तत्र मतलब महां आवाम चित्राणी अपी रच्चाव, अपी कम बनता भी हम दोनों चित्रे भी बनाते हैं आवयोग अध्यापक कहा तत्र तिश्ठनती हमारे अध्यापक वहां बैठते हैं आवाम अध्यापकान नमावग हम दोनों अध्यापकों को नमन करते हैं बच्चों हमारा चैप्टर शीक्स कम्प्रीट होगी है इसकी डिडिंग हमाई कम्प्रीट होगी है कल हमें सब बुखवर अब कोशन आंसर करेंगी तो आज आपका वर्ट को होमवग यही है कि आप इस चैप्टर की अच्छे से रिडिंग करें और जो ब्लैक बोर्ट पर मैंने आपको सरणाम शत्र लिखे हैं यह आपके बुक में भी प्रेस नमबर 32 पर लिखे हमें हैं इन्हें आप लर्ण करें और यह निचे की क्रियाएं दे रखी हैं इनको भी आपको लर्ण करना है थैंक्यू